हेलो एवरीवन मैं आज आपको बता रही हूँ square root of 286 actually ये क्वेश्चन आया था राहुल सिंह राणा का, जिन्होंने पूछा था कि 286 का स्क्वायर रूट हम कैसे फाइंड आउट करें। तो सबसे पहले का जो काम है मैं आपको बताऊँ 286 पहले हम चेक करते हैं कि परफेक्ट स्क्वायर नंबर है या नहीं है। तो इसके लिए हम वंस और टेंस के मेथड से इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं इसका स्क्वायर रूट। तो 286 है, देखिए वंस और टेंस का मेथड होता है क्या है कि स्टार्टिंग में हम जब सबसे पहले जो चेक करना होता है लास्ट के जो टू डिजिट्स होते हैं ना, तो उसको देखते हैं हम। टू एटी टू एटी सिक्स में लास्ट के डिजिट हैं दोनों एटी सिक्स हैं, तो इन दोनों के लिए हम चेक करेंगे सबसे पहले। तो उससे लास्ट में देखिए सिक्स है, तो किसके स्क्वायर के करने के बाद में, किस नंबर का स्क्वायर करने के बाद लास्ट डिजिट सिक्स आती है वो चेक करेंगे। तो आप सबसे पहले कहेंगे फोर का स्क्वायर करते हैं तो हमें मिलता है सिक्स। एक्चुअली देखिए फोर का स्क्वायर किया तो कितना है सिक्सटीन, लास्ट डिजिट सिक्स आ गई। एक नंबर और होता है सिक्स, सिक्स का स्क्वायर करेंगे तब भी लास्ट डिजिट सिक्स आती है। तो टू एटी सिक्स को हम चेक करें कि परफेक्ट स्क्वायर नंबर है या नहीं, तो उसके लिए आपने देखा लास्ट डिजिट सिक्स है, तो इसके लिए या तो फोर होगा लास्ट डिजिट स्क्वायर रूट का या होगा सिक्स, राइट। इन दोनों को आपने कट कर दिया। फिर हम आते हैं third number that is given here two. अब टू किसी का स्क्वायर तो आता नहीं, जो हम मैं परफेक्ट स्क्वायर के बारे में बात कर रही हूँ, अंडर रूट टू नहीं लेना है आपको, राइट। तो वन का स्क्वायर होता आता है वन, ठीक है ना, वन का स्क्वायर होता है वन एंड टू का स्क्वायर होता है फोर। तो ये जो नंबर आ रहा है टू, वो किसके स्क्वायर के लिए आएगा? वन का, वन से तो ये बिगर है बट फोर से ये छोटा है, तो आपने स्मॉलर वाला नंबर लेना है। वन का स्क्वायर आ रहा है वन, टू का स्क्वायर आ रहा है four, but number is two, तो आपने स्मॉलर लेना है क्योंकि टू का स्क्वायर फोर देख रहे हैं तो काफ़ी बड़ा नंबर हो जाता है, इतना बड़ा नहीं लेना। इस नंबर को बेसिकली यहाँ से चेक करते हैं, ठीक है। इक्वल आ जाए तो वही नंबर लिखना है, अदरवाइज उससे स्मॉलर लिखना है, बिगर नहीं लिखना, राइट। तो ये हो गया फोर। तो अब हम चेक करेंगे कि ये फोर्टीन का स्क्वायर है या सिक्सटीन का स्क्वायर है। नंबर दो मिल गया ना, फोर्टीन मिल गया और एक सिक्सटीन मिल गया। तो फोर्टीन का स्क्वायर करेंगे तो लास्ट जब आप ओपन करते हैं दैट इज वन नाइन्टी सिक्स, और सिक्सटीन का स्क्वायर करते हैं तो two hundred and fifty six. Two eighty six तो नहीं आ रहा, इट मीन्स ना ये फोर्टीन का स्क्वायर ना ही सिक्सटीन का स्क्वायर, परफेक्ट स्क्वायर नंबर ये नहीं है। तो फिर हम इसको कैसे फाइंड आउट करें, तो इसके लिए हम लिखेंगे टू एटी सिक्स अपने जो नंबर है वो लिख लिया, स्क्वायर रूट निकाल रहे हैं, लाइन ड्रॉ करा आपने, और ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, क्लियर हो चुका है हमें, क्योंकि इसके बाद अगर आप चेक करते हैं सेवनटीन, सेवनटीन का स्क्वायर हो जाता है टू एट्टी नाइन, और ये नंबर है हमारे पास 286 डेफिनेटली ये इसका स्क्वायर परफेक्ट स्क्वायर रूट नहीं है। तो हम एक काम करते हैं, पहले ही पॉइंट लगा के एक पेयर हम ले लेते हैं ज़ीरोस का राइट परफेक्ट स्क्वायर नंबर होता, जितने भी नेचुरल नंबर होते हैं उनका स्क्वायर आप करते हैं तो उन नंबर्स को हम परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स बोलते हैं बट ये नहीं है यहाँ पर। तो पॉइंट लगाया, दो जीरोस आपने इंक्रीज करे। अब पेयरिंग करते हैं लास्ट राइट हैंड साइड से, ठीक है? पेयर हो गया, ये पेयरिंग हो गई एट्टी सिक्स का नंबर बचे एल वन टू तो firstly we will go for two two के लिए रेटिंग करेंगे। अब जब स्क्वायर रूट इस तरीके से निकाला जाता है ना तो इसमें आप ये ध्यान देंगे कि जो टेबल रीड करनी है ना वन वन या वन सेम नंबर की मल्टीप्लिकेशन रीड करनी है। टू वन जा टू नहीं कहेंगे, ना ही वन टू जा टू कहेंगे, क्योंकि हमें टू चाहिए था ना। तो टू टू जा फोर होगा, बट टू वन जा टू यहाँ नहीं लेना है। तो अगर आपने लिया टू टू जा फोर डेफिनेटली ये बेगर है तो आप नहीं जाएँगे उसके साथ में, हम लेते हैं यहाँ पर वन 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 जा वन। ये ध्यान देना है, बस इतना सा ही है और कुछ ज़्यादा नहीं है इसमें। आपने एक लाइन ड्रॉ करी, थोड़ा गैप प्रॉपर दें इसमें आप। अब यहाँ पर देखिए, टू में से वन को माइनस किया, माइनस ही करना होता है हर स्टेप में, वन लिख लिया। और ये जो पेयरिंग करा है, इसका मीनिंग ये होता है कि हमें एक साथ ये दो नंबर्स लेने होते हैं। जो सिंपल डिवाइड होता है ना, उसके जैसा नहीं करना है इसको। पेयरिंग करके स्क्वायर रूट फाइंड आउट करना है, इसलिए आपको पेयरिंग में लेना होता है नंबर्स। और राइट हैंड साइड से हम पेयरिंग करते हैं। ये इतना लिखा 186 अब इधर आएँगे, ये वन लिखा है तो वन के नीचे वन ही ऐड करना है। तो वन और वन को ऐड किया, टू थोड़ा गैप इधर छोड़ दिया ताकि नेक्स्ट नंबर हम लिख सकें। अब यहाँ और यहाँ सेम नंबर लिखना होता है हमें, राइट, जिससे कि ये 186 जो नंबर आ रहा है ना, ये आ जाए। तो आप देखिए, अगर आपने लिखा 21 तो 21 वन जा 21 आएगा, बहुत लेस नंबर है, छोटा नंबर है। तो आप चेक करेंगे 22, 22 टू जा, अब यहाँ पर टू लिखेंगे तो यहाँ पे टू ही लिखना है, मीनिंग सेम नंबर लिखना है। तो 22 टू जा जब करेंगे तो 44, 44 भी बहुत छोटा नंबर है। तो इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए कि कहाँ तक आप मल्टीप्लाई कर करके चेक करें, है ना, तो बहुत लेंदी प्रोसेस हो जाता है। तो हम एक ट्रिक मैं आपको बता रही हूँ, उसको आप याद रखिए। जो ना, एक नंबर ना रफ में आप नोट करके रखिए, लाइक पेंसिल से आप नोट डाउन कर सकते हैं। यहाँ और यहाँ एक नंबर लिख के देखिए, लाइक आपने अभी ट्वेंटी टू टू जा तो फोर्टी फोर देख लिया, मेरे पास नंबर है one eighty six, three digit number आ रहे हैं। तो मैं इस नंबर के लिए मल्टीप्लाई कर लेती हूँ कि मैंने मल्टीप्लाई करके देखा सेवन टू ज़ा फोर्टीन होगा, यहाँ पर छोटा नंबर है, एट टू ज़ा सिक्सटीन, मैं उसके अकॉर्डिंग चलूँगी, इधर से नहीं। ये सिर्फ एक रफ वर्क है, आपको ट्रिक यहाँ पर अप्लाई करना चाहिए, अदरवाइज क्या होगा, आप यहाँ नंबर लिखते जाएँगे और उसी नंबर से मल्टीप्लाई करके चेक करते जाएँगे। तो थोड़ी सी प्रैक्टिस चाहिए होगी, practice makes a person perfect. आप एक बार मल्टीप्लाई करते जाइए और चेक करते जाइए। तो मैंने लिखा एट, एट टू जा सिक्सटीन, अभी छोटा है तो नाइन लिखा, नाइन टू जा एटीन आ जाएगा। तो अब हम क्या करते हैं, एक बार मल्टीप्लाई कर लेते हैं। अगर मैं नाइन सपोज यहाँ लिखूंगी तो यहाँ भी मुझे ट्वेंटी नाइन लिखना पड़ेगा, तो ट्वेंटी नाइन की मैं मल्टीप्लाई करूंगी नाइन से, Right nine nine eighty one ये आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स। बहुत बड़ा नंबर है ये वन एट्टी सिक्स तो नहीं है। तो हमने ट्वेंटी नाइन ले लेके ट्वेंटी एट लेके चेक किया। ठीक है? क्योंकि यहाँ अब अब और भी ज़्यादा अगर मैं डीप में जाऊँ तो आ, मैं नाइन लूँगी ही नहीं क्योंकि मुझे पता है नाइन टू या एटीन आ रहा है नाइन की नाइन से मल्टीप्लाई करूँगी डेफिनेटली एट्टी सिक्स तो बहुत बड़ी नंबर आएगा। तो मैंने पहले ही नाइन नहीं लेना मैं एट लेके चेक करूँगी राइट मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ इसलिए मैं आपको यहाँ मल्टीप्लाई करके चेक शो कर रही हूँ यहाँ पर। तो हमने एट लिया तो ट्वेंटी एट लेंगे तो यहाँ एट आएगा। अब एट टू जा सिक्सटीन है, अब एट के एट से करेंगे तो कुछ आएगा नंबर, वो चेक कर लेते हैं इसके साथ जाएगा या नहीं जाएगा। एट एट जा two hundred and twenty four bigger है। तो हम लेके देखेंगे यहाँ सेवन सेवन के साथ ही डेफिनेटली जाएगा। ट्वेंटी सेवन की आपने सेवन से मल्टीप्लाई करा। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन वन एटी नाइन अब देखिए वन एटी नाइन अगर आपने यहाँ लिख लिया, अगर मैं यहाँ लिख देती हूँ one eighty nine three numbers का डिफरेंस है। आप सोचे मैं यहीं तक लिख के सिर्फ़ ये अप्रोक्सीमेट में डाल दूँ नंबर तो उसके लिए थोड़ा सा अलग और सोचना दे, बताना होता है। तो ये नंबर भी इसके साथ नहीं जाएगा definitely we will go for six क्योंकि ये थोड़ा सा बड़ा आ गया ना नंबर इससे इक्वल नहीं आता होता है तो उससे बड़ा नंबर चेक करते हैं और उससे छोटा नंबर लिख दिया जाता है। थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि बड़ा चेक किया, छोटा लिख दिया बट एक्चुअली रियलिटी में यही होता है कि अगर इक्वल नहीं आ रहा होता है तो उससे थोड़ा सा लेस लिखना है, ये नहीं कि बहुत छोटा लिख दिया, ऐसा भी नहीं करना है। राइट तो हम सिक्स के साथ जाएँगे। सिक्स सिक्स या thirty six one five six ठीक है, अब लाइन ड्रॉ करनी है आपको यहाँ पर। इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर देते हैं। इसको माइनस करना है। Six minus six zero eight minus five three point लगाए तो पॉइंट यहाँ नहीं लगाना पॉइंट यहाँ लगाना है। और जैसे मैंने कहा पेयरिंग कर रही हुई है हमने तो डबल नंबर एक साथ आते हैं। ठीक है, इधर क्या करना है? अब लास्ट डिजिट सिक्स थी तो सिक्स में ट्वेंटी सिक्स में सिक्स ऐड करना है। लास्ट डिजिट को ही ऐड करा जाता है, ये ध्यान रखना है। ये आ गया थर्टी टू। अब हम, जैसे मैं आपको प्रीवियस इस वाले स्टेप के लिए बता रही थी ना कि नंबर मैं इधर रख के चेक करूँगी। अब थर्टी टू है ये, अब टेन तो लिखा नहीं जाएगा, है ना? नाइन थ्री या ट्वेंटी सेवन जाएगा ये, है ना? टू डिजिट्स तो हम एक साथ डिवाइड में लिखते भी नहीं है ना। वन से नाइन तक ही जाना है हमें। तो यहाँ अगर आपने नाइन लिखा, नाइन थ्री या ट्वेंटी सेवन जा रहा है तो हम इसको नाइन से ही चेक करेंगे। अब नाइन कहाँ के लिए देखना है? थ्री टू, यहाँ पर भी आपको नाइन लिख के चेक करना होगा।
इसकी मल्टीप्लाई करेंगे it is coming two nine six one ठीक है। ये देखना है कि ये सेम नंबर लिखा जाएगा। अब चाहे तो हम यहीं तक छोड़ सकते हैं इसको, क्योंकि ऐसा कुछ है नहीं हमारे पास कि हमें वन डिजिट तक आफ्टर डेसिमल निकालना है या टू डिजिट्स तक निकालना है, हमारा आंसर आ चुका है। बट फिर भी हम इसको आगे स्टेप और एक्सटेंड करते हैं तो इसको आप माइनस करें आप। It is coming nine और थ्री अगर आपको और एक प्लेस और चाहिए आफ्टर डेसिमल जैसे पॉइंट नाइन मैंने वन डिजिट के लिए निकाला था तो मैंने एक ही पेयर इंक्रीज किया था। डबल चाहिए होगा तो हम इसके लिए यहाँ पर एक जीरोस का पेयर और हम एक्सटेंड कर सकते हैं, अगर आपको और चाहिए then तो ये आएगा डबल ज़ीरो ठीक है थर्टी नाइन हंड्रेड हो गया। अब यहाँ क्या करना है लास्ट डिजिट नाइन है तो नाइन में नाइन ही ऐड करेंगे और ये ऐड हो जाके हो जाएगा थ्री थ्री एट यहाँ नंबर है थर्टी नाइन हंड्रेड तो अगर मैं यहाँ वन लिख दूँ तो three three eight one definitely ये भी वन ही आएगा। तो थ्री थ्री एट वन जैसे मैंने बोला ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, पहले हम चेक कर चुके हैं तो डेफिनेटली डेसिमल के बाद ही आना है नंबर। तो 16.91 इसको यहाँ तक हम लीव कर सकते हैं, आगे हमें नहीं बढ़ने की ज़रूरत है। हम एक आफ्टर डेसिमल वन प्लेस तक ही हम शो करके कंप्लीट कर सकते हैं। ये हमारा आंसर बिल्कुल राइट है, वो हम कैसे बताएँगे? जैसे अभी हमने चेक किया था ना 17 का स्क्वायर होता है 289 ठीक है? और ये आ रहा है 280 टू एट्टी नाइन था, और नंबर आ रहा है 286 जिसका आपको स्क्वायर रूट निकालना था। तो डेफिनेटली ये 17 से थोड़ा सा लेस जाएगा, और 17 से छोटा, थोड़ा सा छोटा किया जा रहा है 16.91 देखिए एक्यूरेट 17 नहीं आ रहा था ना यहाँ पर, ठीक है ना? तो ये 17 का स्क्वायर रूट होगा टू एटी नाइन सॉरी थोड़ा सा गलत बोला मैंने। 17 का स्क्वायर होता है 289 तो आपको अंडर रूट 286 यानी कि square root of 286 find out करना है तो डेफिनेटली ये 17 से तो लेस ही आएगा। 17 से लेस 16.91 अभी हमने निकाला हुआ है तो ये हमारा आंसर राइट है। ये सिर्फ़ हम कंपैरिजन कर सकते हैं इन नंबर से। इसको मैं थोड़ा सा और दिखा दूँ। अगर मैंने इसको लिखा 289 ठीक है ना तो 289 एक्यूरेट 17 का है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर है 289 तो 96 अगर 289 की जगह 286 अगर आ रहा है तो ये 17 कंप्लीट नहीं आएगा 17 से थोड़ा सा स्लाइटली लेस आएगा। It is coming 16.91 so इस तरीके से हम लोग स्क्वायर रूट निकाल लेते हैं। जो नंबर परफेक्ट स्क्वायर होते हैं उनके लिए भी यही मेथड फॉलो करते हैं और जो नहीं होते उनके लिए भी। और मैंने आपको एक थोड़ा सा मेथड और बताया था, वन सेंटेंस का मेथड बताया अभी अभी।
कि किस तरीके से निकाला जाता है। तो वो भी आप ज़रूर उसकी प्रैक्टिस करें और कोई और क्वेरी हो तो प्लीज़ ज़रूर पूछिएगा, मुझे अच्छा लगता है। और वीडियो देखने के लिए thank you, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेगा। बाय।